नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब आइए हम कुछ संख्यात्मक प्रश्न कर लें जो कि इसी संकलन पर आधारित हैं। किसी वस्तु का द्रव्यमान पृथ्वी पर 19.6 किलोग्राम है। तो सबसे पहले लिख लेते हैं पृथ्वी पर द्रव्यमान, पृथ्वी पर द्रव्यमान, पृथ्वी पर इसका जो द्रव्यमान है वो कितना है, और मान लेते हैं कि हम इसे निर्दिष्ट करेंगे एम ई से, जो कि दिया गया है 19.6 किलोग्राम। पूछ रहे हैं इस वस्तु के पृथ्वी और चंद्रमा पर द्रव्यमान का अनुपात ज्ञात करिए। तो पहला अगर हम भाग देखें तो हमसे क्या कह रहे हैं कि इसका जो द्रव्यमान है पृथ्वी पर और जो इसका द्रव्यमान होगा चंद्रमा पर, इनके बीच का अनुपात ज्ञात करिए। तो क्या आपको लगता है कि जो इसका द्रव्यमान चंद्रमा पर होगा वो कुछ अलग होगा? बिल्कुल भी नहीं। तो चंद्रमा पर जो द्रव्यमान है वो भी एम ई के बराबर होगा और इसका अनुपात एक हो गया। और सिर्फ इसी वस्तु के लिए ही नहीं, आप कोई भी वस्तु ले लीजिए और अगर आप उसके द्रव्यमानों का अनुपात निकालेंगे तो वो हमेशा ही एक आएगा। अब आइए हम दूसरे भाग की ओर चलते हैं। तो पृथ्वी और चंद्रमा पर भार का अनुपात निकालिए, और यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि पृथ्वी पर और चंद्रमा पर इसका जो भार है उसका अनुपात निकालिए। तो वो भी हमें मालूम है कि क्या हो जाएगा, किसी भी वस्तु के लिए वो छह हो जाएगा। या फिर हम कहें कि चंद्रमा पर जो उसका भार है वो एक छठा हिस्सा हो जाएगा जो उसका भार है पृथ्वी पर।
तो इस तरह से आप देखिए कि इस प्रश्न में हमें पृथ्वी पर द्रव्यमान दिया तो गया, मगर क्योंकि ये प्रश्न जो है बिल्कुल आधारपूर्ण संकलन पर ही आधारित है तो इसलिए हमें इसकी प्रयोग की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। हमने स्वयं अपने जो संकलन हमने पढ़े उसी से उत्तर दे दिया।